तस्वीरों में आप एक सड़क में खड्डा आप लोग देख पा रहे हैं। ये तस्वीरें पानीपत के असंध रोड की तस्वीरें हैं और जब मौजूदा सरकार BJP की है और BJP बात करती है भ्रष्टाचार मुक्त की, जीरो टॉलरेंस की, और ये खड्डा आपको क्या कुछ इससे आपको लग रहा है उसके बारे में अभी हमारे साथ समाज सेवी अजय सिंगला जी हैं, तो इनसे हम अभी हम बातचीत करेंगे। सिंगला जी नमस्कार।
नमस्कार।
सिंगला जी, सबसे पहले मैं पूछना चाहूँगा, अभी आपको भी एक फ़ोटो आपने देखी होगी कि जो पानीपत के असंध रोड पर एक खड्डा हो गया है, और क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर? BJP अनेकों वादे हैं, अनेकों नारे हैं इनके, क्या कुछ कहेंगे?
ऐसे मनीष जी, ये खड्डे तो आप पूरे शहर में देख रहे हो और ये सड़क तो जिस तरह से बनी थी वो सारे लोग जानते हैं कि इससे बड़ा भ्रष्टाचार जो है वो कभी पानीपत में हुआ ही नहीं। आप अभी धीरे धीरे देखिए ये असंध रोड और गोहाना रोड पे क्या हाल इनका होने वाला है। आपने गोहाना रोड भी देखा होगा किस तरह से स्ट्रीट लाइटें लगाई है, किस तरह से हालात हैं, ये सब आप लगातार देख रहे हो।
जी।
और किस तरह से इन लोगों ने शहर को डुबो दिया, मतलब शहर जो है वो एक समुद्र बना दिया था इन लोगों ने। तो और सबसे बड़ी बात तो मनीष जी, मैं आपको एक ही बात कहना चाहता हूं कि धिक्कार है ऐसे लोगों को जो ट्रिपल इंजन की, चौथे इंजन की बात करते हैं और जब बात पानीपत के विकास की आती है तो ये लोग सारा का सारा जो ठिकरा है वो अधिकारियों पे फोड़ देते हैं। मैं बड़ा, मेरे को बड़ी पीड़ा होती है कि आप पत्रकारों में से भी कोई पत्रकार आज तक इनसे ये पूछने की हिम्मत नहीं कर सका कि ये जो अधिकारी है ये की, कौन सी सरकार के हैं, पाकिस्तान सरकार के हैं या ये अधिकारी कोई दूसरे देश की सरकार के हैं। ये अधिकारी भी तो इनके मुख्यमंत्री की सरकार के हैं। अगर ये अधिकारी काम नहीं करते तो मुख्यमंत्री के पास जाए, और अगर इन लोगों में हिम्मत नहीं है इन अधिकारियों को सुधारने की तो इस्तीफा दे दे, पब्लिक अपने आप देख लेगी। ठिकरा फोड़ने से मतलब है, इनके पेट भरे जा रहे हैं और ये अधिकारियों के माध्यम से करोड़ों रुपए कमाते हैं और वो करोड़ों रुपए कमाने की वजह से ही ये अधिकारियों को कुछ नहीं कह पाते। सिर्फ आप किसी पार्षद से बात करके देख लो, किसी मेयर से बात करके देख लो, किसी विधायक से बात करके देख लो, किसी सांसद से बात कर लो, इवन मंत्री से बात कर लो, वो कहते हैं जी अधिकारी तो हमारी मानते नहीं। अरे भाई कमाल की बात है, डूब के मर जाना चाहिए। सरकार इनकी, मुख्यमंत्री इनका, प्रशासन इनका, अधिकारी मानते नहीं, तो ऐसा नहीं होता। वास्तव में ये भ्रष्टाचार का बहुत बड़ा गेम खेला जा रहा है। ये अधिकारी इनके कमाऊ पूत हैं और कमाऊ पूत होने की वजह से ये इनको कुछ नहीं कहते। और यही कमाई का कारण जो है वो असंध रोड पे देख रहे हो, जीटी रोड पे देख रहे हो, आप गोहाना रोड पे देख लो। अभी सेक्टर बारह की सड़क बनी थी, आप देख लो उसमें कितने खड्डे हैं। कोई सड़क तो ऐसी देख लो जो जिसमें खड्डे ना हो।
अच्छा, 2024 में चुनाव है लोकसभा के, विधानसभा के, उससे पहले पानीपत में नगर निगम के भी चुनाव है।
अब पार्षद, कुछ पार्षद ये बोलने लग गए हैं, मैं इस्तीफा दे दूंगा, मैं इस्तीफा दे दूंगा। क्या कहना चाहोगे इसके ऊपर?
ऐसा है मनीष जी, ये तो सारी पब्लिक को पता है कि अभी इनके चुनाव नज़दीक जैसे जैसे आते रहेंगे तो ये इन ये लोग ड्रामेबाज हैं। और इनके
विधायक विधायक भी अब रुद्र रूप धारण कर चुके हैं।
इनका ये रुद्र रुद्र रूप नहीं है जी, ये तो सिर्फ ड्रामेबाज हैं, मदारी इकट्ठे हो गए हैं सारे के सारे। और वो हिंदुस्तान विडंबना क्या है मेरे हिंदुस्तान की, मेरे हिंदुस्तान के लोगों को मदारी पसंद आते हैं, तो ये मदारीपन इनका खेल जो है वो चालू हो गया है। और मैं तो पब्लिक को बार बार पता नहीं कितनी बार कह चुका हूं, आज फिर मैं इस आपके संदेश के माध्यम, इस मीडिया के माध्यम से कहना चाहता हूं कि इन लोगों के खेल में मत आना, ये पता नहीं क्या क्या सब्ज बाग दिखाएंगे, क्या क्या करेंगे। और इस्तीफा तो इनके छोटी सी बात है, अगर इस्तीफा देने वाले होते तो पब्लिक को जिस तरह से इन्होंने नौ साल नचाया है, नंगा नाच पब्लिक के साथ किया है, वो नंगा नाच नहीं होता इनके साथ, पब्लिक के साथ, अगर ये इस तरह की पोजीशन में होते तो।
जो मुख्यमंत्री है वो कहते हैं हम भ्रष्टाचार मुक्त सरकार है, हमारे बिना खर्चे बिना पर्चे की सरकार है, डबल इंजन की सरकार है, ट्रिपल इंजन की सरकार है, और यहीं से दो दो सांसद मिले हैं, दो विधायक मिले हैं, पानीपत शहरी से भी, पानीपत ग्रामीण से। सनौली रोड का कितने सालों से ये बुरा हाल है?
ऐसा है मनीष जी, आप कौन सी रोड की बात करेंगे? कोई तो रोड ऐसा बता दो जो ठीक है। अभी मुख्यमंत्री जी ने 18 तारीख को एक बस स्टैंड का उद्घाटन किया, वर्चुअल उद्घाटन। आप एक बार उस बस स्टैंड पे, मैं, मैंने आज आपकी रिपोर्ट भी पढ़ी देखी है, उस बस स्टैंड पे क्या हालात हैं वो आप देख सकते हैं कि टॉयलेट चालू नहीं है, पीने का पानी वहां पे नहीं है, सेफ्टी नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, स्टाफ नहीं है, कोई किसी तरह की कोई तो चीज वो ऐसी होनी चाहिए। ऐसा क्या कारण था कि मुख्यमंत्री जी को एकदम ऐसा निर्णय लेना पड़ा कि भाई वहां पे आज ही उद्घाटन करना है? तो मेरे को तो समझ से बाहर है। सारी की सारी पब्लिक जो है ना वो सामने देख रही है। आप सनौली रोड की बात कर रहे हो, नौ साल से तो ये सरकार है, ये साठ साल की सत्तर साल पुरानी सरकार को रोते जा रहे हैं। अरे अपने नौ साल के कर्म देख लो। जिस विधायक को और जिस सरकार को नौ साल में ये नहीं पता चला कि जीटी रोड के जो नाले हैं वो एलएनटी ने आज तक खोले नहीं। और मनीष जी, मैं आपको एक छोटी सी बात कहना चाहता हूं कि मैंने मुख्यमंत्री जी को और डिप्टी कमिश्नर पानीपत को और नगर निगम कमिश्नर पानीपत को मई माह में एक पत्र लिखा था कि हर माह, हर बार, हर साल मानसून आने से पहले करोड़ों रुपए के टेंडर जो है वो नगर निगम इन नालों के साफ करने के छोड़ता है और उनको कोई साफ नहीं होते, उनको खा लिया जाता है।
मतलब कागजों में, कागजों में
हाँ, हमेशा ऐसा होता है। मैंने पत्र लिखा था, नौ तारीख का मेरा मई का पत्र है और चारों महानुभावों को मैंने पत्र लिखा था कि इस बात की जांच की जाए, इस बात को सुनिश्चित किया जाए कि मानसून आने से पहले पहले ये नाले जो हैं वो साफ करवाए जाएं।
जवाब मिला था आपको?
नहीं, कोई जब इस सरकार में जवाब तो मिल ही नहीं सकता। एक ये आप इतना बड़ा, मैं आपको वो खुलासा कर रहा हूं आज आपके माध्यम से कि ये मेरे हिसाब से कोई पूरे हरियाणा में कोई आदमी ये नहीं कह सकता कि भाई मेरे को मैंने शिकायत करी और सरकार की तरफ से मेरे को कोई जवाब मिला हो।
जब 18 तारीख को बस स्टैंड का उद्घाटन होता होता है, उस समय ये बोला जाता है पूरे हरियाणा में सबसे बड़ी सौगात पानीपत को दी जाती है इस बस स्टैंड के तौर पर। और ये बातें हरियाणा के पूर्व परिवहन मंत्री कृष्ण लाल पंवार जी का कहना था।
ऐसा है जी, वो आप बस स्टैंड पे जाके अपने आप देख लो कि क्या बस स्टैंड बनाया है। लोगों को, पानीपत के लोगों को पूछ लो कि उनके लिए क्या कर दिया उन्होंने, कितना बड़ा गिफ्ट दिया है कि आज जो है अगर पानीपत के किसी व्यक्ति को अगर पानीपत से बाहर जाना है और बस के माध्यम से जाना है तो उसको पहले तो छः किलोमीटर सात किलोमीटर बाहर जाना पड़ेगा या छः किलोमीटर सात किलोमीटर से अंदर आना पड़ेगा। मतलब पहली बार ऐसा कोई मैंने सरकार देखी है जिस सरकार में बस के लिए पूरे पानीपत शहर में एक भी स्टॉपेज नहीं दिया गया। मतलब बस अगर जाएगी तो वो फ्लाईओवर से चली जाएगी, हवाई जहाज की तरह से उड़ जाएगी। तो छह किलोमीटर सात किलोमीटर पर आपका जो है ना बस स्टैंड है, तो आम पब्लिक को क्या दिया? और
सरकार सरकार तो ये कह रही है ना भाई पानीपत में बहुत ज़्यादा जाम रहता है, इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए जो बस स्टैंड को बाहर कर दिया है और फिर दूसरा स्टॉपेज टोल प्लाजा पे दिया है कि भाई पानीपत में जाम ना रहे।
पानीपत में जाम की तो स्थिति वही है, आप तीन दिन से देख रहे हो, और मैं तो ये कहूंगा कि जाम तो और बढ़ जाएगा। आप पूछ, आप किसी ट्रैफिक विशेषज्ञ से बात कर लीजिए, ट्रैफिक विशेषज्ञ ये बताएंगे कि जाम का जो मुख्य कारण होता है वो स्लो मोशन ट्रैफिक होता है। जो तेज चलने वाले वाले वाहन होते हैं, तेज गति वाले वाहन, वो कभी भी आपको जाम नहीं लाने देते। जाम जो लेके आता है वो स्लो मोशन ट्रैफिक लेके आता है। और जिस तरह से छह किलोमीटर पे यहाँ पे बस स्टैंड दिया है, तो उस तरह से तो स्लो मोशन ट्रैफिक और बढ़ेगा पानीपत की सड़कों पे। तो आप देख लेना, आने वाला समय जो है आपको अपने आप बता देगा कि इन्होंने जाम तो और ज्यादा पैदा कर दिया है ये सौगात देके।
अब आपने इतनी कमियां इस सरकार की बताई, तो कौन सी सरकार अच्छा काम करती थी पहले, या किस सरकार को लेकर आना चाहिए जनता को? क्यों कुछ ना कुछ ऑप्शन भी तो होने चाहिए ना।
देखिए, मैं जो है ना इस बारे में सिर्फ एक ही चीज आपको कहूंगा कि जनता जो है ना वो सब कुछ जानती है। साठ साल का शासन भी उन्होंने देखा, बीच के दस साल का शासन भी देखा और इनके नौ साल का शासन भी देखा है।
जनता आज किसी से भी बात कर लो, कहीं ना कहीं सरकार से, मौजूदा सरकार से परेशान होती है, लेकिन जब चुनाव आते हैं यही लोग, जो लोग आज त्राही त्राही मचा रहे हैं, यही लोग फिर साथ में उन्हीं लोगों के साथ लग के उन्हीं लोगों के लिए वोट मांगते हैं। ये हमारा अनुभव है।
ऐसा है मनीष जी, इसका कारण मैं बता देता हूं कि हिंदुस्तान के लोग जो है ना अपने देश से बहुत बड़ा प्यार करते हैं। राष्ट्रवाद जो है ना एक ऐसा लोगों के दिल में बैठा हुआ है कि वो सबसे पहले जो है ना अपने परिवार, अपने उससे मित्रों से जितना प्यार नहीं करते, वो राष्ट्रवाद से, राष्ट्र के देश से प्यार करते हैं। तो इन लोगों के पास जो है ना, जो ये राजनीतिक लोग जो आजकल सत्ता में बैठे हैं, ये उस राष्ट्रवाद का दुरुपयोग करते हैं। इस तरह की चालें चली जाती है, इस तरह के ड्रामे किए जाते हैं, इस तरह के षड्यंत्र रचे जाते हैं कि जो देश की भावुक जनता है वो इनके बहकावे में आ जाती है और वो खोखले राष्ट्रवाद के नाम पर अगले पांच साल फिर जो है वो अपनी समस्याओं के इनको गर्त में डाल देती है।
तो अभी ये फाइनल ये नहीं बता पाएंगे क्या कि कौन सी सरकार को बेस्ट माने और कौन कौन सी पार्टी को बेस्ट माने?
नहीं, ये ये जन ये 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 जनता का अपना पैमाना है, उन्होंने देखना चाहिए, उनको सोचना चाहिए कि भाई इस, इस देश को बनाने वाली ताकतें कौन कौन सी थी और इस देश को तोड़ने वाली ताकतें कौन सी है। हिंदू और मुसलमान, जातिवाद, धर्म और इनके नाम पे किस सरकार ने इस देश को बनाया और किस सरकार ने इस देश को बिगाड़ा है, आपसी सौहार्द किस देश ने ख़त्म किया, किस सरकार ने ख़त्म किया, ये लोगों के आ, लोगों को अपने आप सोचना चाहिए और अगर लोग अपना गहन चिंतन करेंगे तो जवाब मिल जाएगा।
लास्ट सवाल लेते हूँ, ले रहा हूं मैं आपसे, सीमा हैदर वाला मामला पूरे भारत में वायरल मुद्दा है। एटीएस ने गिरफ्तार भी कर लिया है, सीमा हैदर को भी कर लिया है, सचिन को भी कर लिया है, उसके घर वालों को भी हिरासत में ले लिया है। क्या कुछ कहेंगे इस मामले को?
मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहूंगा कि मेरी अगर समझ पे आप बात करोगे तो ये भी इनका कोई प्रोपगंडा है और कुछ नहीं है। ये भी किसी न किसी तरह के भड़काने, भावनाओं को भड़काने का एक षड्यंत्र रचा जा रहा है और कुछ नहीं है। नहीं तो क्या सीमा हैदर, क्या सीमा हैदर को जिस टाइम उनको पता चल गया था कि एक पाकिस्तानी लड़की अपने चार बच्चों के साथ, पता नहीं वो बच्चे उसके हैं या नहीं है, उसके साथ हिंदुस्तान में प्रवेश कर गई है और अवैध माध्यम से उसने प्रवेश किया है, तो उसी टाइम उसको जो है डिपोर्ट कर दिया जाना चाहिए था। तो उसको अगर रखा गया है तो वो केवल इसीलिए रखा गया है कि लोगों की भावनाओं के साथ खेला जाए।
मतलब मुद्दा बने, लोगों का।
हाँ, मुद्दा बने लोगों के साथ, लोगों की धार्मिक भावनाओं के साथ, जो पाकिस्तान के साथ लोगों के इमोशंस है, उन उन भावनाओं के साथ लोगों के साथ खेला जाए और ये जो इन लोगों की जो चाल है वो कहीं ना कहीं ये कामयाब होती दिख रही है।
आप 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 ये कहना चाहते हो क्या हिंदू मुसलमान दोबारा से?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये सरकार चलती हिंदू मुसलमान पे है, धर्म धर्म संप्रदाय और हिंदू मुसलमान यही सरकार का देन है और शायद जो है ये भी उसी षड्यंत्र का एक हिस्सा हो।
कामयाब हो जाएंगे सरकार वाले?
ऐसा मेरे को नहीं लगता। दस साल लोगों को भुगतते हुए हो गए, लोगों के दिमाग में अब आ गया है कि भाई आपसी भेदभाव, आपसी भाईचारा जो है वही इस संसार में कीमत रखता है। आपसी भाईचारे को बढ़ाकर ही हम विकास के पथ पर चल सकते हैं। तो मेरे को ऐसा लगता है कि आने वाले समय में 2024 में आपसी जो भाईचारा है, प्रेम है, वो उसको बढ़ावा मिलेगा और उसी तरह से लोग अपना डिसीजन लेंगे।
sanjaybhatia Lok Sabha सांसद है, उनके बारे में दो शब्द।
sanjaybhatia जी का तो आप सब जानते हो कि भाई sanjaybhatia जी की क्या है, वो सांसद हैं और बहुत से लोग कहते हैं कि भाई अब मैं आपके कैमरे के माध्यम से आ, मेरे जानकार तो सारे हैं जी, मेरे को तो सब जो है ना ऐसी नज़रों से देखते हैं कि भाई मेरे इस आदमी को जो है ना पानीपत में रहने का या देश में रहने का अधिकार नहीं है, क्योंकि मैं खुल के बोलता हूँ, मैं परमात्मा के सिवाय सच्चाई के सिवाय किसी से डरता नहीं हूँ और ना मैं मेरे को कोई ताकतें जो है वो मेरे को झुका सकती।
कभी आपके अच्छे जानकार भी होते थे।
और सच के लिए मैं हमेशा बोलता रहूँगा। और जहाँ तक आपने बात की है सांसद महोदय की, तो आप एक बार अवैध कॉलोनियों में और जो कॉलोनियां कट रही हैं, एक बार अपने तौर पे आप सर्वे कर लीजिए कि वो कॉलोनियां और वो प्रॉपर्टियां किन लोगों की है, आपको सब जवाब मिल जाएंगे।
क्या कहना चाहते हो आप?
नहीं, मैं जो कहना चाहता हूं वो मैंने कह दिया है, उसके अलावा मैं नहीं कह सकता। मैं ये कहने की नहीं, डरने, मैं कभी किसी से डरने वाला नहीं हूं।
डर, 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 डर गए आप?
ये जो शब्द मैंने बोले हैं, अगर पानीपत में किसी और व्यक्ति ने इस तरह के शब्द बोले हैं तो मैं चैलेंज करता हूं। मैंने बिल्कुल खुले शब्दों में कहा है, आप रेलवे रोड की जमीन को देख लीजिए, आप और दस कॉलोनियां मैं आपको दिखा दूंगा, ऐसी ऐसी कॉलोनियां हैं जो इन लोगों के द्वारा काटी जा रही है।
एक मैं कल नगर निगम का मैप देख रहा था, उसमें जब मैंने देखा कि 30 परसेंट से 40 परसेंट तक का हिस्सा अवैध कॉलोनियों से भरा हुआ था। क्या कुछ कहेंगे, इनके पीछे कौन है?
ऐसा है जी, ये ये जो है ना एक बहुत बड़ा खेल है। अवैध कॉलोनी जो है ना वो बहुत बड़ा खेल है। अवैध कॉलोनी के नाम पे जमीनें बेची जाती है। जब जमीनें बेची जाती है तो जमीन लेने वाले से एक प्रॉमिस किया जाता है, एक वायदा किया जाता है कि हमारी अपनी सरकार है और वो सरकार के माध्यम से हम इस कॉलोनी को अप्रूव करवा देंगे, और इस नाम से जो है उसको बेचा जाता है, रेट बढ़ाए जाते हैं और फिर आप देखते हो कि वो कॉलोनी बस बस जाती है, कॉलोनी कट जाती है, उसके बाद सरकार जो है उसको अप्रूव कर देती है। तो ये जो खेल है ये बरसों से चला आ रहा है और आम आदमी जो है ना उसे पिसता रहा है।
और आगे भी चलता रहेगा, चाहे किसी भी सरकार हो।
हाँ, चलता रहेगा जी, चलता रहेगा। हाँ, कोई भी सरकार हो जी, चलता रहेगा। पब्लिक को जागरूक होना जरूरी है। अगर पब्लिक जागरूक नहीं हुई तो इसी तरह से ये नेता जो है वो शोषण करते रहेंगे।
मतलब शहर में कोई जमीन बचेगी नहीं आखिरी में।
नहीं, नहीं बचेगी जी, नहीं बचेगी। आप देखो ना कि जो ज़मीनें हज़ारों रुपए में होती थी, आज लाखों रुपए में पहुंच गई है, है तो वो किसकी then है? वो सब इसी तरह के इन्वेस्टर जो है वो पब्लिक के बीच में आए हुए हैं और आम आदमी का जो जीना है, आम आदमी का जो ज़मीन लेना है, वो दुर्भर हो गया है।
तो अभी हमारे साथ अजय सिंगला मौजूद थे और इन्होंने सरकार की जमकर खिलाफत की है, या ये बोल दो सरकार की सच्चाई बताई है। अब यह फैसला आप लोगों का होगा कि आप इस लोगों इस चीज को क्या समझोगे। मुद्दा पानीपत की जो असंध रोड की एक खड्डे से शुरू हुआ था और सरकार की सारी की सारी परतें खुलती चली गई और एक के बाद एक, एक के बाद एक वो सारी चीज़ें आप लोगों के सामने आई। सीमा हैदर का मामला हो या पानीपत विधायक, एमपी या प्रशासन का मामला हो, और या फिर हरियाणा में जो भाजपा है डबल इंजन की सरकार बताते हैं, ट्रिपल इंजन की सरकार बताते हैं, या फिर उनकी कार्यशैली पर बात हो, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं मनीष कुमार, Akhand Bharat ki Awaaz से।